पंजाबी फेमस सिंगर एपी धिलो के कैनाड़ा वाले घर के बाहर हाल ही में ताबर तोड फाइरिंग की गए ऐसे में एपी धिलन को लेकर उनके फैन्स काफी जादा परिशान नज़र आए सल्मान खान के साथ हाल ही में एक गाने में नज़र आचुके एपी धिलनो को शायद इस बात की कीमत चुकानी पड़ी है कि उन्होंने सल्मान खान के साथ अपनी दोस्ती बढ़ाई जी हाँ कैनेडा में एपी धिलन के घर के बाहर पर गोली बारी हुई और इसके जिम्मेदारी खुद लॉरेंस बिशनौई गैंग के रोहित गोदारन ले थी सोशल मीडिया पर पोस्ट किया गया था और उसमें सल्मान खान का जिक्र भी था इस खबर से हर कोई परिशान हो गया था सिंगर के लिए फैंस ये जानना चाहते थे कि इस गोली बारी के बाद इस इंसिडेंट के बाद एपी धिलनो कैसे हैं फैंस सिंगर की सिजुएशन जानने के लिए बेचैन थे अब फाइनली सिंगर ने इंस्टरग्राम पर एक पोस्ट किया जिसमें बताया कि वो पहले से जादा सुरक्षित है एपी धिलनो ने एक पोस्ट लिखा जिसमें उन्होंने बताया मैं सुरक्षित हूँ मेरे लोग भी सुरक्षित हैं जिनोंने भी मेरे से कॉन्टाक्ट करने की कोशिश की और हाल चल जानने की कोशिश की उन सभी का शुक्रिया आपका साथ मेरे लिए बहुत माईनी रखता है शांती बनाई रखिये मेरे आप सभी को धेर सारा प्यार और इसके साथ ही एपी धिलनो ने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो भी शेर किया जिसमें वो अपने घर में गाना सुईट फ्लार गुन गुना रहे हैं जिसे देख रखने के बाद लॉरेंस मिश्नौई गैंग उनसे काफी चड़ गया था जिसकी कीमत एपी धिलो को चुकानी पड़ी और उनके खर के बाहर ताबर तोड फाइरिंग की गई एपी धिलो का हाल ही में सलमान और संजीदत के साथ यह जो गाना आया था ओल्ट मनी इसी को लेक लॉरेंस मिश्नौई गैंग काफी नरास था रोहित गोदारा ने गोलीबारी के जिम्मेदारी लेते हुए कहा था राम राम जी सारे भाईयों को एक सतंबर की रात केनेटा में दो जगा फाइरिंग हुई विक्टोरिया आयलेंट और वुट बिस्टोरेंटो दोनों के जि इस अंडर वर्ड लाइफ की तुम लोग कॉपी करते हो हम एक्शिल में वो लाइफ जी रहे हैं अपनी अवकात में रहो नहीं तो कुत्ते की मौत मरोगे जी हां यह सीधा सीधा धमकी दी थी लॉरेंस बिश्नौई गैंग की तरफ से एपी जिलो को लेकर इसके बावजू अगर आपने फिल्मी बीट को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लिजे आप हमारा ये विडियो फेस्बुक पेश पर देख रहे हैं तो उसे भी लाइक कीजिए बॉली वोडर टीवी से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहे हैं फिल्मी बीट